और guys this is the 7kMaster. इसमें यहाँ बात कर रहा हूँ Tekken 8 के इवेंट्स के बारे में। Let's start. Tekken 8 शुरू होती है Tekken 7 के 6 मंथ्स बाद, जहाँ अब वर्ल्ड हेहाची मिशिमा के जाने के बाद उसे मिसिंग समझते हैं एंड काजुया जिन द्वारा स्टार्ट की वार को बंद कर अब पूरे वर्ल्ड में अल्टीमेट अथॉरिटी है। यहीं अब काजुया से रिबेल किए ग्रुप्स या तो अपने एयर बेसिस से ऑपरेट करते हैं या अंडर वाटर सबमरीन एयरक्राफ्ट से। और इतने महीनों के बाद लार्स की टीम को काजुया से लड़ने की एक ओपनिंग मिलती है एंड लार्स जिन कजामा को यहाँ भेज ऑपरेशन लाइटनिंग शुरू करता है, जहाँ जिन अपनी बाइक को कजुया के हेलीकॉप्टर से क्रैश कर कजुया को मारने की कोशिश करता है to end the devil Jin chapter. As अगर कजुया को नहीं मारा तो कजुया का devil more and more power के लिए पूरे वर्ल्ड को डिस्ट्रॉय कर देगा। लेकिन यहाँ कजुया जिन को रिमाइंड करवाता है कि वो अपनी डेविल पावर के बिना कुछ भी नहीं है एंड कजुया अपनी डेविल फॉर्म से जिन को हराते वो उसे अपनी डेविल बीम से बेहोश कर देता है। देन वो सभी मिलिट्री सैटेलाइट्स को डिस्ट्रॉय कर पूरे वर्ल्ड को ब्रॉडकास्ट करता है कि वही अल्टीमेट अथॉरिटी है और जो स्ट्रॉन्ग है वही उसके रूल के अंडर प्रॉस्पर कर पाएगा। इसीलिए कजुया एक new king of iron fist tournament announce करता है, जिसमें इस बार फाइटर्स को उनकी नेशनैलिटी से जज किया जाएगा एंड लूजिंग फाइटर की कंट्री पर हैवी सैंक्शंस लगा दिए जाएंगे। जिनकी साइड वो यहाँ अब अपनी डेविल पावर्स को यूज नहीं करना चाहता, बट इसके बिना वो इतना स्ट्रॉन्ग नहीं था। यहीं जिन को अपनी मदर जुन कजामा की याद आती है एंड लार्स की टीम जिन को यहाँ से रिकवर कर उसे एयरबेस में वापस ले आते हैं। ली चाओलान देखता है कि डेविल पावर्स के बिना जिन की स्ट्रेंथ, रिएक्शन टाइम सब कुछ बहुत लो हो रहा है, like he was a different person. और लार्स के जिन को अपनी डेविल फॉर्म दिखाने को कह जिन अब डेविल जिन में ट्रांसफॉर्म भी नहीं हो पाता एंड अगले 3 दिन तक जिन के इंटेंस ट्रेनिंग करते वो लार्स को कह अब टूर्नामेंट में पार्ट लेता है। एस जिन की डेविल पावर तभी वापस आती है जब जिन डेथ के करीब हो। सो ये पावर को रिजरेक्ट करने के लिए जिन फिर से कार्नेज के पाथ पर जाना चाहता है। एस कजुया को हराने के लिए जिन को ये पावर चाहिए ही। सो, पूरे वर्ल्ड में क्वालिफायर्स के बाद सब कंट्रीज के टॉप फाइटर्स अपने नेशंस को रिप्रेजेंट करते टूर्नामेंट में सेलेक्ट होते हैं। वेरएस जापान के प्रीलिम्स में जिन को यहाँ रेना मिलती है, जो कि खुद को मिशिमा स्कूल की ग्रेजुएट बता वो जिन से बहुत इंप्रेस थी एंड उससे फाइट करना चाहती थी। एंड टूर्नामेंट में जिन एंड रेना के फाइट करते रेना यहाँ मिशिमा स्टाइल कराटे से लड़ती है, बिल्कुल सेम एज हेहाची मिशिमा। और रेना यहाँ जिन की डेविल पावर कैसे एक्टिवेट होती है ये स्टडी कर रही थी, जहाँ रेना के जिन को ऑलमोस्ट हराने पे जिन अपनी डेविल पावर तक पहुंच पाया एंड रेना का टेस्ट पूरा होते ही वो ये मैच से क्विट कर देती है, जिससे जिन एंड होरैंग जापान ए के फाइनल मैच में पहुंचते हैं, जहां अगेन जिन को डेविल पावर्स का सहारा लेना पड़ा टू डिफीट होरैंग, लेकिन इस बार जिन इन पावर्स को कंट्रोल कर पाया। Now king of iron fist यानी टेकन का फाइनल टूर्नामेंट इटली के कोलोसियम में था, और इटली में सीरियस मार्क्समैन ग्रुप, जो कि क्रिश्चियन तांत्रिक हैं, लिन शायु यहीं थी, जो क्लोडियो एंड जफीना से सुनती है कि अजेजल एक ancient demon and progenitor of devil gene Zafina के एंसेस्टर्स ने ही अजेजल को एंशियंट टाइम्स में एक टेंपल में कैद किया था। एंड जब जिन कजामा ने अजेजल की फ़िज़िकल फॉर्म को हराया, तब भी अजेजल की स्पिरिट फॉर्म बाकी थी। एंड जफीना ने अजेजल की स्पिरिट फॉर्म को अपनी बॉडी में सील कर रखा था। और यहाँ जफीना क्लाउडियो के साथ कजुया को खत्म करना चाहती है, जो टूर्नामेंट के लिए इटली आ रहा था। एंड शायु भी दोनों के साथ टेकन टूर्नामेंट में जाएगी। यहीं लार्स की टीम के इटली की तरफ़ आते, जापान में रेना भी जिन को वो कजुया को हराने में मदद करना चाहती है, ये कहकर वो भी लार्स की टीम में शामिल हो जाती है, जहाँ जिन रेना से पूछता है कि ये मिशिमा स्टाइल उसे किसने सिखाया, जिसमें रेना उसने ये ट्रिक इंटरनेट से सीखी ये कहती है। नाउ यहाँ एयरबेस पर एक प्रोफेसर निकोलस एंड उसका बेटा लियो भी थे, जिसे ली ने डेविल पावर्स पर रिसर्च करने को कहा था। एंड प्रोफेसर को एक केव से इन पावर्स की और इन्फो मिलती है, जिसमें पता लगता है कि अजेजल ऐसी डेविल जीन्स एंशियंट ह्यूमंस को भी देता था। एंड ऐसे डेविल्स अजेजल की पावर्स का फ्रैक्शन होते हैं, जिन्हें अजेजल उनके सर्वेंट्स के लिए बनाता था। और ये डेविल्स की सुपर ह्यूमन पावर एक इमोशन से आती है which is desire मतलब desire of being the greatest wealthiest ruler of the world so अगर जिन को भी कजुया को हराना है तो उसे भी ऐसा डिज़ायर रखने पड़ते। बट लियो कहता है कि उसने जिन में ऐसे डिज़ायर सेंस नहीं करे। बट जिन में कुछ अजीब है, जिसे वो वर्ड्स में डिस्क्राइब नहीं कर सकता। It's like like जिन के सर पर किसी का हाथ हो और ये हाथ अभी अभी आया। ऑल्सो जिन काजुया जैसा बिल्कुल भी नहीं है। यही रेना जिन अपनी डेविल पावर्स कैसे रिक्वायर करेगा, यही देखना चाहती थी। यानी कि वो खुद भी ये डेविल पावर्स को चुराना चाहती है फॉर सम अननोन रीजन अब कॉलोसियम में सभी फाइनलिस्ट के टूर्नामेंट में फाइट करते, यहीं अभी तक जफीना एंड क्रू भी पहुँच चुके हैं। एस कजुया भी फाइनल मैच देखने यहाँ आ रखा था तो सभी नेशंस की यूनियन आर्मी एंड लार्स की आर्मी भी यहाँ कजुया को पकड़ने के लिए कोलोसियम को घेरना शुरू करते हैं। यहीं कजुया ने सब कुछ पहले से ही स्कीम कर रखा था ऐसा उसे पता था कि जफीना भी यहाँ आएगी। सो कजुया इंस्टेंटली जफीना को पकड़, उसी आर्म से अजीजल को फ्री कर वो जफीना को फेंक देता है। एंड जफीना यहाँ मरने से पहले वो जिन को प्रोफेसी के मुताबिक उसे उसकी ओरिजिन में जाना होगा टू गेट द पावर जो उसे कजुया को हराने के लिए चाहिए। एंड जिन को पता है कि ये ओरिजिन वो याकुशीमा आइलैंड है जहाँ जिन की मॉम जुन ने उसे बड़ा किया। बट अभी तक कजुया यहाँ अजेजल को दोबारा रिवाइव कर वो उसे बताता है कि उसने उसकी पावर से मर्ज होने के लिए उसे रिवाइव किया, ना कि कोई सर्वेंट टू मास्टर की ड्यूटी से। एंड यही कजुया अजेजल को भी हरा, फुल डेविल पावर को अपने अंदर सोख कजुया अपनी ट्रू डेविल फॉर्म में पहुँच जाता है। यही लार्स एंड टीम जिनको उसकी ओरिजिन ढूँढने के लिए लिली के प्राइवेट जेट से भेज, सभी यहाँ ट्रू डेविल कजुया के आगे अपना स्टैंड लेते हैं। एंड रेना भी यहाँ ट्रू डेविल की पावर समझने की कोशिश करती है until everyone is defeated by true devil Kazuya. But यही क्लोडियो अपने लास्ट डिच एफर्ट में कजुया पर पवित्र सील लगा, वो उस पर अपनी पूरी पावर से प्योरीफाइंग स्पीयर ऑफ़ कैफलोस का अटैक करता है।
बट कजुया के ये रिस्ट्रिक्शन फ़ील्ड को तोड़, वो इस एरो को डॉज कर, वो क्लोडियो पर अपनी डेविल बीम से अटैक कर कि क्लोडियो सब कुछ जिन पर छोड़, वो अपने एरो को रिवर्स ट्रैकिंग में लगा, वो कजुया की बीम से मर जाता है, बट ये एरो कजुया की ट्रू डेविल पावर को पंचर कर देता है एंड अजेजल फिर से फ्री होने की कोशिश करता है, जिसे कंटेन करने के लिए कजुया को यहाँ से भागना पड़ा। अब कजुया यहाँ नीना को कहते, उसकी सारी आर्मी को याकुशीमा में डाइवर्ट कर जिन को पकड़ने के लिए कहता है। एंड नीना ने यहाँ टूर्नामेंट से कुछ वॉरियर्स को कजुया की साइड से लड़ने के लिए भी बाय कर लिया। एंड कजुया यहाँ अजेजल की पावर के साथ अब लास्ट बची डेविल पावर जिन में थी एंड उससे मर्ज होकर वो ट्रूली एक कंप्लीट डेविल गॉड बन जाएगा। सो वो भी याकुशीमा की ओर आता है। नाउ याकुशीमा पे जिन एंड शायु जुन कजामा के पवित्र ट्री पर पहुँच, जहाँ जिन की मदर उसे ट्रेन करती थी। यहीं जिन को कजामा फैमिली की ललबाई सुनाई देती है। एंड जिन शायु को वो इस स्लीप से जल्द ही उठेगा ये कह, जिन यहाँ अपनी स्लीप में यहाँ के शिंतो गेट से कजामास की सेक्रेट रेलम में पहुँच जाता है। लेकिन कजुया की आर्मी यहाँ जैक यूनिट्स डिप्लॉय कर जिन के उठने तक शायु जिन को प्रोटेक्ट करती है। आइलैंड के दूसरी साइड नीना यहाँ सारी टेकन फोर्स को डिप्लॉय कर सभी जिन को पकड़ने के लिए रेडी हैं कि लार्स ने भी यहाँ टूर्नामेंट से सभी विलिंग फाइनलिस्ट को भी यहाँ बुला रखा था। एंड यूएन की फोर्सेस भी यहाँ पहुँच लेड बाय विक्टर। यहीं सभी कजुया की आर्मी से फुल स्केल असॉल्ट स्टार्ट कर देते हैं और बैटलफील्ड पर पॉल यहाँ लार्स की साइड से लड़ रहा था कि मार्शल लॉ यहाँ जी कॉर्प की साइड से लड़ता है because prelims में दोनों ने प्रॉमिस किया था कि जो उनमें से जीतेगा वो प्राइज मनी स्प्लिट करेगा। बट पॉल ये प्रॉमिस भूल गया एंड अब तक पॉल ने सारी प्राइज मनी स्पेंड कर दी। यहीं दोनों की फाइट में कुमा एस पॉल ने कुमा को टूर्नामेंट में हराया था तो कुमा यहाँ रिवेंज के लिए पॉल पर अटैक करने लगता है कि एक मिसाइल पॉल की जगह कुमा को लग जाती है एंड पॉल को लगता है कि कुमा ने उसे बचाया। बट बैटलफील्ड के दूसरी साइड रेना के यहाँ नीना विलियम से लड़ते रेना नीना को उसे पहचानने को कहती है, जिसे नीना मिशीमास की बेटी बता। एस नीना ये फाइनल डिप्लॉयमेंट के बाद जी कॉर्प छोड़ रही थी तो रेना नीना को उसके लिए काम ऑफ़र करती है, जो नीना एक्सेप्ट करेगी बट आफ्टर his vacation. और यहीं लार्स भी अभी तक जिन को वल्नरेबल देख उसकी लोकेशन पे जाता है कि यहीं काजुया अपनी ट्रू डेविल फॉर्म में यहाँ पहुँच, वो अपनी डेविल बीम से सब कुछ जला सारी आर्मीज को हरा देता है और उसके जिन की ओर जाते यहीं लार्स एंड शायु सभी जैक्स को हरा। लार्स यहाँ ट्रू डेविल कजुया को भी जिन तक पहुँचने से रोकता है एंड लार्स की इमेंस रेजिलियंस को देख एस लार्स कजुया का भाई है तो कजुया को इस रेजिलियंस में उनके फादर हेहाची की विजन्स दिखती हैं, जिससे काजुया एक्स्ट्रा पागल हो जाता है। बट यहीं जिन की साइड जिन अपने दिमाग में कजामा जिंगल्स का पीछा करते वो अपने डेविल पार्ट से मिल, अपने सारे बुरे काम याद कर कि चाहे उसने अजेजल को फ़िज़िकल फॉर्म देने के लिए वर्ल्ड वॉर थ्री स्टार्ट की हो बट स्टिल उसने कितनी काउंटलेस लाइफ्स उजाड़ दी। ये ट्रुथ को एक्सेप्ट कर फाइनली जिन अपनी मदर की जिंगल से अपने अंदर की सभी चेन्स को तोड़, वो समझ जाता है कि he need this devil power but devil power उसकी है, जिसे वो जैसा चाहे वैसे यूज़ कर सकता है। एज यहाँ जुन कजामा की लालाबाई से अब जिन के डेविल जीन्स का नेचर ही चेंज हो चुका है। एंड यहाँ डेविल उससे पूछता है कि अब जिन का डिज़ायर क्या है, जिसमें जिन जो भी उसके लाइफ में इंपॉर्टेंट है, वो सबको बचाना चाहता है even if that cost his life and यही जिन का डेविल इससे एग्री कर, जिन अब उठते ही अपने अंकल लार्स को बचा, जिन अब पूरी डेविल पावर्स को कंट्रोल कर पा रहा है। एंड यही devil Jin and true devil Kazuya की फाइट करते, दोनों कजामा ट्री के अंदर जा ट्रू डेविल कजुया यहाँ अपनी पूरी पावर से पूरा आइलैंड ही उड़ाने लगता है कि जिन ये ब्लास्ट को ज़्यादा देर तक नहीं रोक पाएगा। बट यहीं जिन को अपने अंदर अपनी मदर जुन कजामा की विजन दिखाई देती है, जो जिन को होप एंड उसे अपनी प्योरीफाइंग कजामा पावर दे। जिन अब एक डेविल की जगह एंजल बन जाता है unlocking all the hidden powers within him and इसी से जिन ये कजुया के ब्लास्ट को समुद्र में डाइवर्ट कर, यहीं इस ब्लास्ट से समुद्र का वोल्केनो एक्टिवेट हो, दोनों एक ज़मीन के टुकड़े से स्पेस में पहुँच, यहाँ दोनों की फाइट इतनी एपिक थी कि दोनों अपनी सारी डेविल पावर्स को एक्सटिंक्ट कर देते हैं एंड दोनों ये रॉक के साथ अर्थ पर वापस गिरते। अब दोनों की डेविल पावर्स खत्म हो चुकी थी एंड जिन कहता है कि इन पावर्स के बिना दोनों बस नॉर्मल ह्यूमंस हैं। बट दोनों फादर एंड सन अभी भी लड़ते हैं to knock the living life of each other जिसमें काजुया के जिन को गिराते वो कहता है कि a fight is about who is left standing but Jin यहाँ सभी को बचाने के लिए फिर से उठ, वो कहता है a fight is about survival and वो सभी को याद करते स्पेशली अपनी मदर को, दोनों के नॉकआउट ब्लो में जिन यहाँ कजुया को हरा देता है। एंड विद that जिन ने डेविल जीन्स या डेविल ब्लड को दुनिया से साफ़ कर दिया। एंड यहीं जिन अपने फादर को डेड समझ, वो शायु के साथ यहाँ से चला जाता है। बट कजुया की साइड जुन कजामा कजुया की बॉडी तक पहुँचती है to probably nurture him to back to health and Jun Kazuya को अपनी इविल साइड को छोड़ने में हेल्प करेगी। इसके बाद यहाँ दो और करेक्टर एंडिंग्स नोटिसेबल हैं, जिसमें अगर कजुया जिन को हरा देता है तो कजुया यहाँ मिशिमा फ़ैशन में जिन को समुद्र में फेंक देता है। एंड इवन दो उसकी डेविल पावर जा चुकी है, तब भी Kazuya will fight to the end then Reina की एंडिंग से पता लगता है कि वो हेहाची की बेटी है एंड वो यहाँ किसी तरह कजुया की डेविल पावर लेने में कामयाब रही। नाउ एज मेन स्टोरी में जुन कजामा के बारे में ज़्यादा कुछ नहीं बताया तो यहाँ गेम में जुन की साइड स्टोरी ये है कि yes Jun Kazama is alive and यहाँ इतने सालों पहले जब ओगर जुन से फाइट करने आया था तो हुआ ये कि एंड यहाँ मैं अपनी इमेजिनेशन से गैप फिल कर रहा हूँ। एस गेम में बताया कि जुन ने ओगर को सीधा ही टेंपल के पास लूर कर दिया एंड then उसने ओगर को हरा दिया which doesn't make any sense so मेरी इमेजिनेशन से जब जुन ओगर को यहाँ ब्लास्ट से मारने वाली थी एंड ओगर ने खुद को टेलीपोर्ट किया तो जुन भी साथ में ही टेलीपोर्ट हो। जुन यहीं से ओगर को पास के कजामा सीक्रेट टेंपल में लाती है, जहाँ कजामास की पावर से जुन यहाँ से ओगर को भगाने में कामयाब रही। बट इस फाइट से एस जुन ग्रेवली इंजर हो चुकी थी तो कजामास की मिस्टीरियस पावर जुन को गाइड कर उसे एक हिडन जगह पर सुला देते हैं, जहाँ से जुन सोर्ट ऑफ़ कोमा में चली गई for these many years and इतने सालों के बाद जब जिन यहाँ आया, तभी जुन कजामा अपनी इंचांटेड स्लीप से उठती है। I mean it's Tekken after all and main gripe यही है कि डेविल पावर्स अब वर्ल्ड से जा चुकी हैं and Jun Kazama is back so yeah guys बस फिर इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको मेरी नरेशन पसंद आए तो hit that like button subscribe for more and मैं आपसे मिलता हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Till then see up.